ओ मुहनमते नमा, नमस्कार मित्रों, मैं अभिरलत वेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल लेती, मित्रों बिशे संकला के अंतरगत, आज कल हूँ धर्ती पर साच्छा सिव के चमतकार अर्थात रुद्राच की चाचा कर रहे हैं, आज बात करते हैं तीन मुख रुद्राच को अगनी देव का सुरूप माना गया है, जिस प्रकार अगनी स्वन को भी सुद्ध कर देती है, उसी प्रकार अगनी का सुरूप होने के कारण यह रुद्राच सरीर को सुद्ध करने में सहायक है, जिस व्यक्ति का मन किसी काम में न लगता हो, या जीवन जीन पेट के समस्त रोगों से चुट करा दिलाता है तीन मुखी रुद्राच जातक वो पापों से मुक्त करता है या जातक वो पापों से मुक्त दिलाता है तीन मुखी रुद्राच धारण करने के लिए जो इसका मंत्र है वो है ओम, क्लीन, नमह लेकिन सिव का पंचाच्छरी मंत्र जो ओम नमा सिवाए है आप उसके द्वारा भी इसे धारण कर सकते हैं किसी भी सुंबार को इत्पराता नहाद होके आप इसको धारण कर सकते हैं तीन मुक्य उद्राज के बहुत से लाव होते हैं या जातक का चपमुकी विकास करता है यह भी ग्रहस्तों को धारण करने के लिए योग्य है परम कल्यार कारी उद्राज है यह दामपत्य जीवन में मधूरता लाता है और पति-पत्नी वाक उटुम्ब के बीच सामन जस से इस्थापित करता है तो लुत्रों आज कल हम जाचकी संखलया चला रहे हैं अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं तो कपया लाइक करिए, सेर करिए और सबसे करिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आगार नमस्ता